नान्दे उद्धून उसको पेश करने में ताउन कर रहा है भारत अस्पताल भारत अस्पताल का मकसद आप की सिहज़ अमझी सिफातार के फर्ज़न अब्दू समत के यहां मेडि यारी कमपनियों के सी-सी टीए कैमरे जैसे सी-पलस दस्थियाब में यालेडी लाइट्स, शिसकाईट, टी-एलेस और इसक अलावा दुसरी कमपनियों के लेडी पल अप दस्थियाब है बारा पता है रूबुरु मक्का मदीद अफरा कलेक्शन की पीछे चौक बादर नादर असला लेकुम नाजरी नादर दुनियुद में आपका इस्तखबाल है चलिए जान दे आज के खबर मदिना दुल्म हाइसकुल की जानिफ से करियर गाइडनस वो तक्रीब तक्सीम इना प्रोग्राम रखा गया था मदिना दुल्म हाइसकुल की जानिफ से करियर गाइडनस वो तक्रीब तक्सीम इनामात का प्रोग्राम अनवर गाडन में रखा गया था 26 जनवरी के जिमन में मुक्तलिब तखारी तहरीरी मुकाबले खुश्खती मुकाबले के साथ खेल के मुकाबलों में तकरीबन तलबा और तलबात को इनामस से नावाजा गया इस प्रोग्राम में तलबा और तलबात की हमत अफजाए की गई इसके अलावा मदरस हादा के तमाम ही उस्तादा तदूरी सी और गार तदूरी सी अमले ने सरगरम रहे कर इस प्रोग्राम को कामयब बनाने में महिनत की जनाब शफिया अमद खुरेशी ने कहा कि मजलिस इंतिजामिया मदरसा मदिन तुल्म नांदिर की जानिफ से 9, 10, 12 के तलबा करियर गाइडेंस का प्रोग्राम रखा गया था और इन्होंने कहा कि इंतिजामिया की जानिफ से इस तरह के प्रोग्राम जिसमें बच्चों की मियार को बढ़ाने के सिलसिले में गाइडेंस के सिलसिले में हमेशा ऐसे प्रोग्राम रखते रहेंगे आज अल्हम्दलिल्ला मदलिस इंतिजामी मदरसा मधिनती लूल नादेल की जानिफ से 9, 10, 11, 12 के तलबा के लिए केरियर गाइडेंस का प्रोग्राम मुनक्द किया गया था जिसमें बॉंबई और नादेल से जो एक्सपर्ट स्पिकर्स हैं उनकी तकारीर रखी गई उनका गाइडेंस रखा गया और इंशालला मेनेजमेंट की जानिफ से इस तरह के प्रोग्राम जिसमें बच्चों की मेहार को बढ़ाने के सिलसिले में उनको प्रावपर गाइड से ऐसे प्रोग्राम से इंशालला आएंदा भी रखते रहेंगे मैं तुलबा के सरपरस्तों से खुशुसी तोर पर इलतजा करूंगा कि वो बच्चों के तालीमी मेहार को बढ़ाने के लिए असातजा का सदर मौलमा का और मैनेजमेंट का तावन करें पॉजिटिव ताव इसका प्रोग्राम बहुत ही कामियाब प्रोग्राम हुआ बांबाय से नांदर के लोग जो है बच्चों की रहनुमाई करें कि मैंने 10 के बाद 12 के बाद किस तरह से अपनी जिन्दगी को कामियाब बनाएं और तालीम असल में तखरीर का मकसद यही था कि भी तालीम हम हासि कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं उसके पीछे क्या मकसद क्या है असल में तालीम हासिल करने का मकसद है कि हमारी जिन्दगी को कामियाब और खुशाल बनाए उसके लिए जो दरकार होती है वो है हमारी दिल्चस्पी इंट्रेस्ट जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं इंट्र ऐसा हमारा मोटो था ऐसा हमारा आपजेक्ट था जिन्दगी का जो यहां पर हमने देखा और बच्चों को हमने वही मैसेज दिया कि बच्च जो है तालीम हासिल करकर अपनी जिन्दगी को कामिआप बनाए यह बहुत जरूरी है आज जो प्रोग्राम हुआ है केरियर गाइड राह दिखाई और बहुत मुफीद बाते की बिल्खुस कच्वे साहफ दे बड़ी कारामत बाते की मैं इस मदर्फे की मदिनत अलूम की सदर मौलमा साहबा निसार फातिमा और तमाम असातेजार मौलमा को दिल की गहराईयों से मुबारबाद देता हूं कि उन्होंने बहु को बहुत सलीकित से समा रहा है उम्मीद है आगे भी इस स्कुल के अच करियर गैडंस के प्रोग्राम रखा गया था इस प्रोग्राम में तल्बा और उनके पैरेंट्स है कसीर तदाद दी शिर्कत की तल्बा के लिए दुनाब ताजिम मलिक साहब नरिंदर चाहां पैरेंट्स को भी यह कहेंगे कि अपने बच्चों का की तालीम पर खुसुसी तोज्य दे और अपने बच्चों को इन्हीं करियर का इंतिखाब करने मदद करें जो के वो खाहिश रखते हैं और जिसमें उनों कामयावी हासिल कर सकते हैं मारा नाम लाइबा फातिमा है हमें जो ड्रॉइंग का इनाम मिला हम अगली बार इंशालला अच्छा से अच्छा करकर और अच्छे मार्क्स लाने के दोशिश करेंगे और हमारे मददर से का नाम रोशन करेंगे मुहमद बशीर अमद परदेशी के फ़तन मुहमद फारुख अमद की यहां शादी बिया और रोजमर्णा के इस्तिमाल के लिए हर खिसम के हिदरावादी वजा के बरतन दस्टियाब है एक मरतबा दरूत तश्रीफ लाए एमें फारुख अन ब्रादर मेडर सेंटर रूबरू मक्का वजी चौक बादर ना दे